प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज इंडिया मोबाइल कांग्रेस का उद्घाटन किया। इस अवसर पर दुनिया भर की मोबाइल कंपनियां इसमें शामिल हुई हैं। बता दें कि भारत बहुत तेजी से मोबाइल के निर्माण में भी आगे बढ़ा है। पहले भारत इंपोर्ट किया करता था और अब भारत मोबाइल एक्सपोर्ट करता है। साथ ही साथ 5G connectivity में भी भारत दुनिया के दूसरे देशों को पछाड़ चुका है। बता दें कि मोबाइल निर्माण में भी भारत के विभिन्न इलाकों में कंपनियां स्थापित की जा रही हैं और एप्पल 15 तक का निर्माण अब भारत के भूभाग में किया जा रहा है और स्टार्टअप के जरिए भी भारत ने दुनिया के टॉप थ्री देशों में अपना स्थान बना लिया है। सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस युवाओं को इंस्पायर करने का काम करेगा।
मोबाइल फोन्स के इंपोर्टर थे, आज हम मोबाइल फोन के एक्सपोर्टर हैं। तब मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में हमारी प्रेजेंस ना के बराबर थी, लेकिन आज हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मोबाइल मैन्युफैक्चरर हैं। तब इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के लिए कोई क्लियर विजन नहीं था। आज हम इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में करीब दो लाख करोड़ रुपए का एक्सपोर्ट कर रहे हैं। आपने देखा है कि गूगल ने भी हाल ही में ये घोषणा की है कि वो अपने पिक्सल फोन्स भारत में बनाएगा। सैमसंग के फोल्ड फाइव और एप्पल के आईफोन 15 पहले ही भारत में बनना शुरू हो गया है। आज हम सबको इस पर गर्व है।